से मुझे बिग बॉस का घर छोड़ना पड़ा और uh, मुझे वो लोग आने नहीं दे रहे थे, जिस वजह से मुझे सलमान जी के साथ ऐसे बिहेवियर करना पड़ा। सलमान जी ने मुझे बोला कि आप घर रुको, लेकिन मैं नहीं चाहती थी उस घर में रुकना। मेरी तबीयत सच में बहुत ख़राब है। अगर मेरी तबीयत ठीक होती तो मैं रुक भी जाती उस घर में, बट मुझे डॉक्टर्स फैसिलिटी नहीं मिल रही थी। मुझे बिग बॉस जो खाना दे रहे थे वो उन्होंने फिर बंद कर दिया। उन्होंने स्पेशल बोला कि प्रियंका को अब अनुमति नहीं है बाहर से खाना खाने की। तो मेरी लाइफ में मेरी मेरी मुझसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है। और uh, मैंने उनको सीक्रेट रूम में भी बोला था कि सर मुझे इस घर में दोबारा नहीं जाना है। मैंने सलमान सर को भी बोला था, सर मैंने ये चीज़ पहले सौ बार दोहराई है कि मुझे मेरे घर जाने दो, मुझे मेरे घर जाने दो। एंड उन्होंने मुझे जाने नहीं दिया, जिस वजह से मुझे ये सब करना पड़ा। और जैसे मैंने सलमान सर को बोला that I want go home, उन्होंने कहा कि तुम हिम्मत वाली लड़की हो, तुमको हिम्मत दिखानी चाहिए, तुम एंटरटेन करो लोगों को। बट मेरे हिसाब से मैंने जो किया ठीक किया, और अगर किसी को लगता है गलत किया तो I don't know, क्योंकि अगर सलमान मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं बचा था, क्योंकि एविक्ट करके भी ये लोग मुझे वापस घर में भेज रहे थे और मेरा एविक्शन सब फर्जी था। पता नहीं क्यों मुझे बार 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 ये घर के अंदर जाने पे मजबूर कर रहे थे। तो ये सब चीज़ें मैं अभी जाके मीडिया से बात करूँगी। But abusing someone so badly about their family and kids not cool. Abusing मेरे पास और कोई, मेरे पास और कोई चारा नहीं रह गया था। मैं क्या करती उस घर में, बार बार आपको इस घर में भेजा जा रहा है एविक्ट होने के बाद भी, आप क्या करोगे? मेरी इतनी तबीयत खराब है, अभी मेरे पास डॉक्टर्स मेरे आए हुए हैं, मेरे गायनेकोलॉजिस्ट आए हुए हैं। अब वो जब दिखाएंगे, मेरी रिपोर्ट्स दिखाएंगे, अंदर घर के अंदर सिर्फ आपका ब्लड प्रेशर चेक हो रहा था, आपको और कोई ढंग का डॉक्टर नहीं दे रहे थे। बिग बॉस ये बोल रहे थे लोनावला होने की वजह से आपको डॉक्टर अभी नहीं, वेट करो वेट करो। मैंने तो मनु पंजाबी की दवाइयाँ खा के भी दो दिन निकाले हैं, बट मेरी तबीयत सच में ख़राब थी, इस वजह से मैंने, अगर वो कहते हैं तुमने निकाला है, उन्होंने निकाला है, कोई बात नहीं, उनको कहने दो, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं थी। और उस घर में एक एक मिनट मेरे लिए जहर बन गया था, मैं जी नहीं पा रही थी, मेरा मरने वाली हालत हो गई थी। तो मुझे उस घर से निकलने के लिए या तो कुछ तोड़ फोड़ करनी थी या मुझे कुछ।
कहना था, वो लोग नहीं निकालते मुझे ऐसे। उस घर से निकलना मेरा एक, एक टारगेट हो गया था कि मुझे निकलना है उस घर से, चाहे जो भी हो जाए। और बेइज्जती बदतमीजी I don't care, अगर उसने करना है, उसने एडिट करना है सब कुछ। पहले हफ्ते में भी उन्होंने यही किया था, सब कुछ एडिट किया था। और सलमान सर क्या अगर कहते हैं कि उन्होंने किक आउट किया तो उनको शायद पत, उन्होंने नहीं दिखाया होगा कि मैंने उनको बोला था कि sir please let me go, I wanna go home, I wanna go home, Bigg Boss I wanna go home, let me go home. तो it's good if my end is well. मुझे घर आना था, मैं आ गई। अब चाहे जो मर्जी बोले, मीडिया बोले, क्या बोले, I don't care, क्योंकि मैं सेलेब नहीं हूँ। जो सेलेब है वो अंदर बैठे हैं, सो सारा एडिट होता है शो। अच्छा है, ठीक है, जो वो दिखाना चाहते हैं वो दिखा देते हैं, इनकी लोगों की मर्जी है, but I am not part of this game any more. और uh, मैंने बहुत बड़ी गलती करी, सलमान सर को बोला कि मुझे सीक्रेट रूम से अंदर जाना ही नहीं चाहिए था। सीक्रेट रूम से मेरा जाना अंदर मेरे लिए बहुत पेनफुल रहा। सीक्रेट रूम से की जर्नी से लेके कल दोपहर तक की जर्नी, जब सलमान और सलमान सर उसलिए भी मेरे से गुस्से हुए क्योंकि उनका बर्थडे था, उन लोगों का सरप्राइज एक डांस था। मेरे में हिम्मत नहीं थी डांस वांस करने की। मैंने सर को बोला मुझसे नहीं होगा, तो उन्होंने बोला घर का हर सदस्य सहयोग करेगा। मैंने बोल दिया कि मैं इस घर की सदस्य नहीं हूँ, प्लीज़ let me गो। तो मेरे हिसाब से मैंने जो किया शायद ठीक किया। अगर मुझे मरना नहीं था उस घर में, कहते ना आपकी ज़िंदगी आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होती है और मेरी ज़िंदगी मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ेगा, I protect my self. और I guess I have never, it's been four weeks I been, I was very good to everyone, but in the end I had to do it to make myself better and to come back home. कल भी वो लोग मेरी टिकट नहीं टिकट नहीं दे रहे थे दोपहर तक, शाम तक कि नहीं आप रुको, आप सोचो, आप डिसीजन लो। बट जब मैंने डिसीजन ले लिया, आई से I wanna leave right now, तो मैं फिर उस घर में दोबारा भी नहीं गई। और बाय the way Rabi Zakab, that's why my husband is always with me. जिस औरत के साथ उसका पति होता है इसलिए उसको दुनिया की परवाह नहीं होती। तो जो मुझे जानता है उसको पता है मैंने ये सब क्यों किया होगा, जो मुझे जानता ही नहीं है उसको मैं क्या सफाई दूँ। और अपनी ज़िंदगी मैं दाव।